Hi welcome to my channel. इस वीडियो में समझेंगे लॉस परसेंटेज। तो आप समझ गए होंगे ये परसेंटेज का मतलब क्या होता है। यदि आप Profit percentage वाला जो पार्ट था उसमें आप देखे होंगे तो, तो परसेंटेज का मतलब यही होता है कि हंड्रेड में कितना, हंड्रेड में कितना। यदि एक्स अपन हंड्रेड लिखा हुआ है इसका मतलब कि एक्स परसेंट, ठीक है। तो जब लॉस परसेंट निकालेंगे इसका मतलब ये हुआ कि लॉस अपान मतलब कि हंड्रेड में कितना लॉस हुआ। हंड्रेड रुपीज में यदि कोई सामान खरीदी गई तो कितना लॉस हुआ, हम उसको बोलेंगे लॉस परसेंट। मतलब यहाँ पर हम लिख सकते हैं, पहले हमें लिखना पड़ेगा लॉस का, लॉस होगा तो क्या होगा। लॉस होगा तो जो C.P है, C.P है वो बड़ा होगा S.P से, S.P छोटा होगा C.P से। मतलब कि C.P में से माइनस करना पड़ेगा आपको S.P को, तब निकलेगा आपको लॉस। तो ये पहला फॉर्मूला हो गया जो आपको, जो आप जानते हैं, मैंने एक्सप्लेन कर दिया है पहले वाले वीडियो में। अब यहाँ पे समझना हमें है कि लॉस परसेंट क्या होगा। देखिए लॉस परसेंट जब निकालेंगे हम तो लॉस परसेंट मतलब क्या होता है कि जितना भी लॉस ये आया, ये वाला लॉस, वह कितने C.P में आया, माने C.P कितना है। C.P यदि हंड्रेड है तो उसी को बोलेंगे लॉस परसेंट। लेकिन C.P जरूरी नहीं कि हंड्रेड होता है, हंड्रेड हमेशा नहीं होता। तो लॉस अपन C.P into hundred कर देंगे तो ये जो फ्रैक्शन है वो हमेशा परसेंटेज में कन्वर्ट हो जाएगा। तो लॉस अपन C.P इंटू हंड्रेड करेंगे तो ये आपका आएगा लॉस परसेंट, ठीक है। ये दूसरा फॉर्मूला है जो आपको एकदम याद रखना है। अब जो यहाँ से पहले जो फॉर्मूला है यहाँ पर loss is equal to C.P minus S.P, यहाँ से S.P कैसे निकालेंगे आप, तो S.P को यदि आप ट्रांसपोज करेंगे लेफ्ट साइड में और लॉस को यदि राइट साइड में, तो क्या निकलेगा, S.P आप यहाँ से कैलकुलेट कर सकते हैं। और S.P बराबर क्या आ जाएगा, S.P बराबर आ जाएगा C.P माइनस लॉस, ठीक है। तो यहाँ पर लॉस जो है इस इक्वेशन से फाइंड कर लेंगे। इस इक्वेशन में लॉस निकालने के लिए लॉस परसेंट में मल्टीप्लाई करना पड़ेगा C.P से और हंड्रेड से डिवाइड करना होगा। तो यहाँ से आप निकाल लेंगे loss equal to loss percent, loss percent में मल्टीप्लाई करना पड़ेगा इंटू C.P अपान करना पड़ेगा हंड्रेड, है कि नहीं। यहाँ से आप जो है कैलकुलेट कर सकते हैं, क्योंकि लॉस आपको निकालना होगा तो C.P से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और हंड्रेड से डिवाइड करना होगा। तो यहाँ पर लॉस इक्वल टू आ गया loss percent into C.P upon hundred. अब ये भी एक फॉर्मूला है केवल लॉस निकालने के लिए, मतलब लॉस का अमाउंट कितना है ये निकालने के लिए लॉस परसेंट दिया रहेगा और C.P दिया रहेगा, तो आप इस तरीके से निकाल सकते हैं लॉस का अमाउंट। तो अब S.P equal to यहाँ पर हमारा पहले वाले इक्वेशन से यहाँ पे आया था S.P बराबर C.P माइनस लॉस। अब इस लॉस का यूज हम यहाँ पर कर लेंगे इस फॉर्मूले का। यहाँ पे क्या मिलेगा बताइए, यहाँ मिलेगा C.P minus loss equal to हो जाएगा लॉस परसेंट, मतलब इसको हम ऐसे लिख सकते हैं C P into loss percent, C P को पहले यूज़ करिए, C P into loss percent upon hundred, ठीक है। यहाँ से आप C.P. कॉमन ले लीजिए, मिलेगा आपको one minus loss percent upon hundred, right. अब यहाँ पर जो है आप एलसीएम ले लीजिए अपान वन करके, क्या मिल जाएगा C.P., यदि एलसीएम लेंगे हंड्रेड तो वन से डिवाइड करेंगे यहाँ पे मिलेगा हंड्रेड, माइनस हंड्रेड से डिवाइड करेंगे यहाँ लॉस मिलेगा, मतलब जो loss percent है वो loss percent के फॉर्म में रहेगा। तो मतलब आपको मिल गया एक फॉर्मूला नया, और ये मिल गया आपको S P equal to C P into hundred minus loss percent upon hundred. तो इस फार्मूले को भी एकदम याद रखना है आपको, और ये फार्मूला बहुत जगह यूज होता है, ठीक है। तो आप क्या कर सकते हैं, आप जो है ये भी कभी-कभी यूज करते हैं सिंपल करने के लिए चीज़ों को। ये वाला जो आपका फार्मूला है S P equal to C P minus loss की जगह पर जब आपने loss percent रखा है, यहाँ पे लॉस की वैल्यू रख दिया C P into loss percent upon hundred, तो ये जो फार्मूला है इसका भी यूज करते हैं। जैसे इसका यूज कहाँ करेंगे आप, जैसे मान लीजिए कि C.P. दे दिया, कह रहा है कि C.P. मान लीजिए कि एट्टी रुपीज़ है, और ये कह दिया कि एट्टी रुपीज़ खरीदने पे जो loss percent हो रहा है वो हो रहा है फोर परसेंट, ठीक है, और कह दिया कि then find S P, तो बताइए कि S.P. कितना होगा। तो अब क्या करोगे, तुरंत S.P. निकालने के लिए जब लॉस हो रहा है तो C.P. में से, C.P. में से माइनस करना होगा C.P. का loss percent, मतलब C.P. का यदि हम loss percent निकाल लेंगे यहाँ पर loss upon hundred, loss percent जितना भी हुआ अपान हंड्रेड कर देंगे तो आ जाएगा हमारा क्या, S.P. आ जाएगा। मतलब यहाँ पर यदि हंड्रेड यूज करेंगे तो होगा, मतलब कि C.P. यहाँ पर क्या है, एट्टी है, एट्टी में से माइनस करना पड़ेगा एट्टी का फोर परसेंट, मतलब फोर अपान ये हंड्रेड है, यूज करना पड़ेगा। तो यहाँ पर जीरो जीरो कैंसिल हो गया और एट फोर जा थर्टी टू, टेन से करेंगे थ्री पॉइंट टू आएगा, मतलब एट्टी में से माइनस पर माइनस करना पड़ेगा थ्री पॉइंट टू, मतलब आ जाएगा ये सेवेंटी, सेवेंटी सिक्स पॉइंट एट। तो कहने का मतलब है कि आप जो है S.P. निकाल सकते हैं इस फॉर्मूले का यूज करके भी, मतलब इस वाले का यूज करके, ये दोनों सेम है, तो इस तरह से भी निकाला जाता है। ओके, अब यहाँ पर यदि आपने S.P. निकाल लिया C.P. इंटू इतना करके, तो आप यहाँ से C.P. भी निकाल सकते हैं। यहाँ से यदि C.P. निकालना हो तो जो यहाँ पर इतना बड़ा में लिखा गया है ना, इसी को ट्रांसपोज कर दीजिए लेफ्ट हैंड साइड में, तो आपको मिलेगा यहाँ से it implies C P equal to मिल जाएगा, ये उल्टा हो जाएगा, मतलब कहने का ये जो है रेसिप्रोकल हो जाएगा जब इधर लेफ्ट हैंड साइड में जाएगा तो, तो इधर S.P. रहेगा, S.P. मल्टीप्लाइड बाई ये रेसिप्रोकल हो जाएगा, मतलब कि हंड्रेड ऊपर हो जाएगा अपान और ये नीचे हो जाएगा hundred minus loss percent, ठीक है। तो ये भी एक फार्मूला है और ये फार्मूला हम जब गेन होगा तब भी निकाल सकते हैं। तो गेन वाले केस में हमने आपको बताया था कि गेन वाले में यहाँ पे क्या हो जाता है, C.P. जब निकालना हो, जब गेन होता हो तो क्या करना पड़ेगा, S.P. में मल्टीप्लाई करना पड़ता है, हंड्रेड से डिवाइड करके ये हंड्रेड प्लस करना पड़ता है यहाँ पर गेन परसेंट, गेन परसेंट या Profit percent जो भी होता है, तो इतना करना पड़ेगा, ठीक है। तो मतलब कि ये फार्मूला, ये सारे फार्मूले जो है हमने ड्राइव कर दिया है। आप इसको कई बार लिख लीजिए, कई बार याद कर लीजिए, और एक जो नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा मैं उसमें बताऊंगा कि कैसे याद कर सकते हैं, कैसे सिंपल तरीके से आप याद कर सकते हैं, है ना। क्योंकि इसको यदि याद नहीं करेंगे तो आपको कॉन्सेप्ट यूज करना पड़ेगा, और कॉन्सेप्ट यदि क्लियर है तब भी बिना याद किए आप सॉल्व कर सकते हैं क्वेश्चंस को, ठीक है। कॉन्सेप्ट मतलब कि यही कैसे डिराइव हुआ, कैसे डिराइव हुआ यदि आपको ये पता है, ठीक है, कैसे हम लॉस घटाते हैं तो S.P. निकल जाता है C.P. में से, ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से आती हैं, कई बार आपने रिपीट किया है, कई बार आपने दोहराया है, अच्छे से समझा है, प्रैक्टिस किया है, तो आपको ये सारे फार्मूले बिल्कुल ही ड्राइव कर सकते हैं। मतलब कि क्वेश्चंस में ज़रूरी नहीं है कि आप फार्मूला ये यूज़ करें, आप अपने कॉन्सेप्ट का यूज़ करके सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो आप यदि जैसे कि आप लोग सोचते हैं कि फार्मूला हम डायरेक्टली यूज़ कर लेंगे तो आसानी से हो जाएगा, फार्मूला यूज़ करना आसान रहेगा, आसान रहेगा, लेकिन कब तक? जब आप किसी, किसी भी ऐसे एग्जाम में बैठेंगे जहां पर कॉन्सेप्ट का यूज़ करना पड़ जाए तो वहां पे आपको लेने के देने पड़ जाएंगे, वहां पे आपको कॉन्सेप्ट जानना ही पड़ेगा। इसीलिए जो मैंने बताया शुरू से लेकर अंत तक, ये जो चार वीडियोस मैंने बत-, बनाया है Profit और Loss पर, और इसके आगे जो बनाऊंगा अभी जो भी पार्ट्स बनेंगे नेक्स्ट, जैसे कि pro-, discount percent, discount का यूज़ करके, या जो भी होगा उसके आगे value added tax and, uh, taxes कैसे हम लोग उसमें सॉल्व करते हैं क्वेश्चंस, तो सबका जो कॉन्सेप्ट है यदि आप नहीं समझे हैं और अच्छे से डिराइव नहीं किया है तो समझिए कि प्रॉब्लम होगी फ्यूचर में, अभी नहीं, अभी तो कर लेंगे जैसे तैसे, लेकिन फ्यूचर में जब प्रिपरेशन करेंगे किसी भी एग्जाम का, जैसे बैंक के एग्जाम का या फिर एसएससी का या फिर आईएएस का एग्जाम का, किसी भी बड़े एग्जाम में बैठेंगे आप तो आपको कॉन्सेप्ट जानना बहुत ज़रूरी है। इसीलिए आप इस वीडियोस को अच्छे से समझिएगा और जैसे जैसे मैंने डिराइव किया है वैसे वैसे आप खुद बैठ करके अपना पेन कॉपी निकाल करके बैठ करके खुद अपने दिमाग से वीडियो बंद करके खुद सॉल्व करिए, खुद समझिए कैसे निकाला गया, ठीक है। पहले एक बार देख लीजिएगा अच्छे से, एक बार नहीं तो दो बार देख लीजिएगा, तीन बार देख लीजिएगा, तब जा करके आप अपने मन से करिएगा, कॉपी पेन निकाल करके अच्छे से कई बार प्रैक्टिस करिए, ताकि एकदम ये क्वेश्चन एकदम अच्छे से याद हो जाए। ये मतलब जो फार्मूलाज हैं वो कैसे डिराइव हुए, क्या हुआ इसमें, और एक्चुअली लॉस परसेंट क्या होता है, लॉस क्या होता है, Cost Price क्या होता है, Selling Price क्या होता है, इसको अच्छे से समझ गए। Overhead expenses क्या होते हैं, क्यों ऐड करते हैं, क्यों उसमें ऐसे करना पड़ता है, या फिर फ्रैक्शन जब निकालते हैं जैसे टू अपन थ्री है तो इसको परसेंटेज में कन्वर्ट करने के लिए क्यों हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते हैं, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना जरूरी है क्या, क्यों, क्यों ऐसा किया जाता है, तो मैंने एक वीडियो में बताया है कि कैसे करते हैं, ठीक है। Profit percentage वाले जो वीडियो है उसमें मैंने बताया है।
तो हर चीज़ को एकदम पूरी तरह से बेसिक लेवल पर एकदम ग्राउंड में जाकर के यदि आप समझेंगे ना, तो कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है जो नहीं आएगा आपको, एकदम हंड्रेड परसेंट आ जाएगा और कोई भी डाउट नहीं होगा। तो अभी के लिए इतना ही। आप जितना हो सके उतना शेयर करेंगे तो मेरे लिए अच्छा रहेगा और आपके लिए भी, ताकि आपके दोस्त भी जानेंगे। थैंक यू सो मच और कमेंट जरूर करिए कुछ ना कुछ यदि आपको अच्छा लगा explanation. Thank you again, bye.